नमस्कार, आप सभी का BYJU'S Govt. Exams Prep में बहुत स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज की इस क्लास में हम लोग 18 अप्रैल 2021 के प्रमुख Current Affairs के ऊपर चर्चा करेंगे। स्टूडेंट्स, आप सभी के जो एग्जाम्स हैं, इन एग्जाम्स के अंदर में Current Affairs का जो महत्व है वो दिन प्रतिदिन लगातार बढ़ता चला जा रहा है। और अगर आप लोग SSC, CGL, CHSL, CPO के एग्जाम्स को देखें तो वहां पर आपको दिखेगा कि काफी बड़ी संख्या में प्रश्न ऐसे पूछे जा रहे हैं जिनका संबंध सीधे तौर पर Current Affairs के साथ में है। इसके अलावा चाहे वो पुलिस के एग्जाम हो, डीपीसी हो या अन्य राज्यों के पुलिस के एग्जाम हो, बैंकिंग के अंदर में चाहे वो बैंक क्लरिकल हो, पीओ हो, आरआरबी हो, ये सारे एग्जाम्स और अन्य भी कई सारे गवर्नमेंट एग्जाम्स, चाहे वो रेलवेज के हों, चाहे वो एफसीआई के हों, इन सब के अंदर में Current Affairs का बहुत अधिक महत्व है। तो आइए इस क्लास को अटेंड करिए, अंत तक मेरे साथ में बने रहिए, इसका अधिक से अधिक लाभ उठाइए। और हम लोग देखते हैं सबसे पहले नेशनल अफेयर्स को, यानी कि राष्ट्रीय मामलों को। देखिए स्टूडेंट्स, यहां पर हमारे सामने जो पहला समाचार है वो है panel to list indigenous inhabitants in Nagaland. देखिए, हमारे पूर्वोत्तर के अंदर में अनेकों जनजातियों का निवास स्थान है। हमारे देश की जो प्रजातीय विविधता है उसका एक बड़ा हिस्सा हमारे पूर्वोत्तर के अंदर में रहता है और वहां की संस्कृति विविधता की रक्षा के लिए कई बार विषय हमारे सामने आते रहते हैं। ऐसे में नागालैंड की जो सरकार है उसने इस बात का निर्णय किया कि वो एक ज्वाइंट कंसल्टेटिव कमेटी का गठन करेंगे जो कि इस बात की जांच करेगा कि वहां के जो मूल निवासी हैं वो मुख्य रूप से कौन-कौन लोग हैं, उनकी जो, आ, ट्रेडिशनल ट्राइबल बॉडीज हैं उनको देखा जाएगा, सिविल सोसाइटी के लोग भी इसके अंदर में शामिल किए जाएंगे। अच्छा, अब यहां पर एक, आ, एक्सरसाइज का नाम आपके सामने आता है आरआईआईएन। दरअसल स्टूडेंट्स, ये असम के एनआरसी की जो है तर्ज पर इसको आरंभ किया गया था जुलाई 2019 के अंदर में नागालैंड की सरकार के द्वारा। अब आरआईआईएन को अगर हम लोग देखना शुरू करते हैं तो यहां पर एक बहुत गंभीर विषय हमारे सामने आता है कि 1963 ये वो साल था जब नागालैंड राज्य का निर्माण किया गया, इसको राज्य का दर्जा मिला और ये कट ऑफ डेट जो है 1963 की रखी जाएगी और उस समय तक जो लोग यहां पर थे वो यहां के मूल निवासी माने जाएंगे। स्टूडेंट्स, अब यहां पर आप लोगों को आरआईआईएन का जो फुल फॉर्म है उस पर ध्यान देना चाहिए।
क्या है ये? Register of indigenous inhabitants of Nagaland, मतलब नागालैंड के जो मूल निवासी हैं उनका एक रजिस्टर। ये तो कुछ बातें हो गई यहाँ की। अब जरा नागालैंड की भौगोलिक स्थिति के ऊपर में निगाह डाल लेते हैं और कुछ अन्य जानकारियों को भी देख लेते हैं, क्योंकि राज्य चर्चा में है तो फिर उससे जुड़ी हुई बातें भी चर्चा में हो जाएंगी। जैसे नागालैंड की बात करें तो इसकी जो राजधानी है वो है कोहिमा। अब नागालैंड के जो पड़ोसी राज्य हैं, अगर आप यहाँ पर मानचित्र पर निगाह डालें तो आपको दिखेगा यहाँ पर असम दिखाई पड़ रहा है, हमें अरुणाचल प्रदेश दिखाई पड़ रहा है, हमें मणिपुर दिखाई पड़ रहा है। इसके अलावा इंटरनेशनल बॉर्डर भी शेयर करता है नागालैंड, और ये इंटरनेशनल बॉर्डर किसके साथ में है? म्यांमार के साथ में है। आइए जरा आगे बढ़ते हैं यहां से। नागालैंड की अगर हम राजधानी की बात करें तो यह है कोहिमा, और सबसे बड़ा शहर यहाँ का है दीमापुर। यहाँ के जो गवर्नर हैं वो हैं आर एन रवि, और यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं वो है नेफ्यू रियो। ठीक है स्टूडेंट्स, ये कुछ प्रमुख बातें हो गई यहाँ के बारे में। अगर आप हाई कोर्ट वगैरह के बारे में जानना चाहते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं उच्च न्यायालय जो है वो गुवाहाटी हाई कोर्ट से संबंधित है ये, और इनकी जो विधायिका है, जो विधानसभा है, उसमें 60 सीटें हैं टोटल। खैर, इतना इन डेप्थ जानकारी का जरूरत आपको नहीं रहेगा। गवर्नर, चीफ मिनिस्टर, राजधानी, लार्जेस्ट सिटी या हाई कोर्ट कौन सा है, इतना दिमाग में रखेंगे तो बहुत अच्छे से काम चलेगा। अब हम लोग जरा बात कर लेते हैं इंटरनेशनल अफेयर्स के बारे में स्टूडेंट्स। देखिए, bustard poaching in Pakistan shocks activists. दरअसल यह संबंधित है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड से, जो कि भारत के अंदर में जो राजस्थान राज्य है उसका राज्य पंछी है। एक तो पॉइंट आपके लिए ये हो गया महत्वपूर्ण। अब जो हमारा थार का रेगिस्तान है उसका जो हिस्सा पाकिस्तान के अंदर में फैला हुआ है उसे चोलिस्तान कहा जाता है। ये जरा आप लोग ध्यान रखना, चोलिस्तान का क्षेत्र मतलब थार का वो हिस्सा जो पाकिस्तान में पड़ता है, विशेष रूप से आप ध्यान रखें इसको। अब यहां पर ये पंछी होता है, ये है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। संकटग्रस्त है बहुत ज्यादा, इसकी आबादी बहुत घट गई है। आप आंकड़े देख सकते हैं यहाँ पर किस तरीके से 1969 में ये आंकड़ा था और 2020 आते आते इसका आंकड़ा जो है किस हिसाब से 150 से भी नीचे चला गया। लगभग 90% जनसंख्या खत्म हो गई ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की। अब इसकी रक्षा के लिए प्रयास किए जा रहे हैं और यहां पर अगर आप ये चित्र देख पा रहे हो तो यहां पर दो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड्स का शिकार किया गया है, लेकिन अब बात यह है कि ये पाकिस्तानी क्षेत्र में किया गया है। तो जो पंछियों के लिए काम करने वाले लोग हैं, जो ऑर्निथोलॉजिस्ट समुदाय के जो लोग हैं, उन्होंने चिंता जताई कि देखिए ऐसा है, जीव जंतुओं के लिए तो कोई सीमाएं हैं नहीं और उनकी रक्षा करने का दायित्व हम सब पर है। आइए स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं। अगला समाचार है Jaishankar to visit Abu Dhabi today. Jaishankar ji Bharat के विदेश मंत्री, अब जरा इस पूरे घटनाक्रम को आप समझिए। The visit comes against the backdrop of reports that the UAE has been holding back channel talks to restart dialogue between India and Pakistan. अब कुछ लोगों के हवाले से यह खबरें आ रही हैं कि भारत और पाकिस्तान के बीच बातचीत को आगे बढ़ाने के लिए यूएई जो है पृष्ठभूमि के अंदर में सहयोग कर रहा है। दोनों देशों के बीच बातचीत को आगे बढ़ाने में वो मदद करने का प्रयास कर रहा है। ये रिपोर्ट्स की बात कर रहा हूं मैं, ध्यान रखना इस तथ्य को, क्योंकि अभी आगे कुछ बातें और बताऊंगा मैं आपको। अब लोग बिंदुओं को जोड़ रहे हैं यहां पर कि अभी पाकिस्तान के जो विदेश मंत्री हैं शाह महमूद कुरैशी, उन्होंने बस घोषणा की कि वो जो है यूएई की यात्रा पर जाएंगे और उसके कुछ समय के बाद में ही भारतीय विदेश मंत्री के संबंध में यह घोषणा सामने आई। लेकिन जो महत्वपूर्ण बात है वो ये है कि भारत हमेशा आधिकारिक रूप से इस बात का पक्षधर रहा है कि पाकिस्तान के साथ में हम जो भी बात करेंगे वो द्विपक्षीय होगी, मतलब कि सिर्फ भारत और पाकिस्तान होंगे वहां पर, और तीसरे पक्ष की मध्यस्थता या हस्तक्षेप के लिए यहां पर कोई स्थान नहीं है। एक बात ध्यान रखना, भारत सरकार का जो ऑफिशियल स्टैंड है वो यही है। अब देखिए इंटरनेशनल पॉलिटिक्स है तो कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली एक थर्ड पार्टी इन्वॉल्व कहीं ना कहीं कभी-कभी हो सकती है, इस बात की संभावना से हम इनकार नहीं कर सकते हैं। लेकिन बहुत ज्यादा इंटरफेरेंस या दबाव इस बात को हमेशा भारत सरकार ने मना किया है। तो आप लोग ध्यान रखना इस बात को कि ठीक है, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के अंदर में प्रेशर पॉलिटिक्स काम करती है, लेकिन हमारे और पाकिस्तान के बीच में जो भी जो है मुद्दे हैं वो कैसे हैं, बाइलेटरल हैं। इस बात को आप लोग अच्छे से याद रखना, दिस इज ऑफिशियल. अब यूएई लगातार चर्चा में बना रह रहा है इस समय, मंगल के ऊपर मिशन भी भेज दिया था इन्होंने। तो यूएई के बारे में थोड़ा ध्यान से आप लोग पढ़ लेंगे। जैसे कि ये ओमान और सऊदी अरब के साथ मुख्य रूप से सीमा साझा करता है। इसके अलावा जो है फारस की खाड़ी वाला जो है क्षेत्र जो है, कतर का जो क्षेत्र है, उनके साथ समुद्री सीमाएं साझा करता है। आप मानचित्र देखिए, आपको बढ़िया समझ आ जाएगा। आपको यहां से दिख रहा होगा सऊदी अरब का क्षेत्र है, यहाँ ओमान का क्षेत्र है, ये गल्फ ऑफ ओमान का क्षेत्र है, ये फारस की खाड़ी का क्षेत्र, इन सब से यूनाइटेड अरब अमीरात का क्षेत्र जुड़ा हुआ है। अब इनकी राजधानी क्या है? अबू धाबी, ध्यान रखेंगे इसको। दुबई एक बड़ा प्रसिद्ध शहर है यहाँ पर। अब जरा आप लोग इस बात को ध्यान रखें कि दुबई के अंदर में ही आईसीसी जो क्रिकेट की संस्था है, इसका मुख्यालय भी यहाँ पर है। तो ये सारे बिंदु यहाँ पर आपके लिए महत्वपूर्ण हो गए। आइए आगे बढ़ते हैं।
Raul Castro steps down as head of Communist Party of Cuba. Cuba एक ऐसा देश जिसने अमेरिका के सामने बहुत बड़े बड़े संकट पैदा किए और खास तौर पर उन्नीस सौ बासठ का मिसाइल संकट। दरअसल आप नाम देखो ना, क्यूबा कम्युनिस्ट कंट्री है और जिस समय शीत युद्ध चरम पर था उस समय जो अमेरिका था, जो कि पूंजीवादी गुट का नेतृत्व कर रहा था, उसका प्रयास यह था कि क्यूबा जो कि अमेरिका के इतना करीब है, एक द्वीपीय देश, वो कम्युनिज्म को, साम्यवाद को कैसे अपना सकता है, सोवियत खेमे में जा कैसे सकता है। और इसी समय राउल कैस्ट्रो के भाई फिदेल कैस्ट्रो के नेतृत्व में 1959 में यहां पर क्रांति होती है और यहां पर साम्यवादी दल सत्ता में आता है। एक लंबे समय तक कास्त्रो भाइयों ने क्यूबा के अंदर में शासन किया, पहले फिदेल, फिर उनके भाई राउल, और अब ये कम्युनिस्ट पार्टी के प्रमुख के तौर पर यहां से हट रहे हैं। अब समय बड़ा कठिन है, एक तरफ महामारी का दौर है, एक तरफ अमेरिका के द्वारा लगाए गए प्रतिबंध हैं, तो नया नेतृत्व इनसे कैसे निपटेगा वो देखना होगा। अब मैं ये सब बातें आपको इतना डिटेल में क्यों बता रहा हूं, उसका कारण यह है कि हाल फिलहाल में हम लोग इस बात को भी देख रहे हैं कि अमेरिका और रूस के जो संबंध हैं उनमें तनाव बढ़ रहा है। चीन अमेरिका की जगह लेने के लिए बेताब है दुनिया की राजनीति के अंदर में, और ये एक साम्यवादी समूह है पूरा। तो ऐसे में फिर क्यूबा बड़ा महत्वपूर्ण हो जाता है अगर हम अमेरिका के आसपास के क्षेत्रों की बात शुरू करते हैं तो। अब आपके सामने मानचित्र है, आप देखिए क्यूबा की जो राजधानी है यह है हवाना, देख लेंगे आप लोग यहाँ पर। यह गल्फ ऑफ मैक्सिको के आसपास का क्षेत्र है, ये कैरेबियन सी के आसपास का क्षेत्र है, ये पड़ोस में जो है इसके पास में हैती वगैरह के क्षेत्र हैं, ये अमेरिका का, यूएसए का, फ्लोरिडा के आसपास वाले क्षेत्र हैं सब। तो ये है क्यूबा के बारे में। सिगार उद्योग के लिए, चीनी उद्योग के लिए बहुत प्रसिद्ध है Cuba, sugar bowl of world कह देते हैं इसको। इसके अलावा वर्तमान समय में मेडिकल डिप्लोमेसी के लिए भी बहुत चर्चा में रहा क्यूबा, कि इटली के अंदर में, ब्राजील के अंदर में क्यूबा ने अपने डॉक्टर्स और नर्सेस को भेजा कोविड नाइनटीन बीमारी से पीड़ित लोगों का इलाज करने के लिए। तो ये सब मुद्दों की वजह से ये अभी हाल फिलहाल में भी काफी चर्चा में रहा है। तो जरा राजधानी को आप लोग विशेष रूप से देख लेंगे। आगे बढ़ते हैं, आप जरा देखते हैं हम लोग various national and international personalities in news को। देखिए सबसे पहले हमारे सामने समाचार है, junta leader set to join ASEAN summit.
अब जुंटा, जुंटा का मतलब सैन्य शासक। म्यांमार में तख्ता पलट हुआ था, आप लोगों से बहुत बार चर्चा हो चुकी है उस विषय में। और यहाँ के जो सैन्य जनरल हैं मिन ओंग वाइंग, कुछ समय में आसियान की वार्ता होने वाली है तो वहां पर ये शामिल होंगे। अब देखिए, दरअसल इन्होंने तानाशाही को लागू कर दिया है म्यांमार के अंदर में, और जो लोकतांत्रिक प्रक्रिया का पालन करने वाले देश हैं आसियान के अंदर में, निश्चित रूप से उनके लिए एक नैतिक दुविधा का प्रश्न होगा। अब देखिए, यहां पर इस बात की उम्मीद है कि शायद म्यांमार के सैन्य प्रशासक के ऊपर में इस बात का दबाव डाला जाए कि जिस तरह से वहां पर लोकतंत्र समर्थकों के ऊपर में वहां की सेना के द्वारा जो अत्याचार किए जा रहे हैं, इनको रोकिए, कम से कम मानवाधिकारों का मुद्दा मत बनाइए। अच्छा, अब ये जो वार्ता के संदर्भ में बातें हैं, इन्हें थाईलैंड के द्वारा जो है उन्होंने कंफर्म किया है इस बात को, और ये जो है जकार्ता के अंदर में ये बैठक जो है होनी है। ओके स्टूडेंट्स, आगे बढ़ते हैं जरा यहां से। अगला समाचार है the battles of a space dreamer. पिछले कुछ समय से जो है इसरो के वरिष्ठ वैज्ञानिक नंबी नारायणन जी का नाम बड़ा चर्चा में रहा, और जो भी समाचार हमारे सामने आए उन्होंने इस बात को दिखाया कि कैसे कुछ प्रशासनिक लोगों द्वारा अपने पद का दुरुपयोग किए जाने के कारण एक वैज्ञानिक का पूरा भविष्य खराब हो गया। दरअसल ये मामला है उन्नीस सौ चौरानवे का, जब इसरो के वरिष्ठ वैज्ञानिक नंबी नारायणन जी को गिरफ्तार किया गया इस आरोप के अंतर्गत कि उन्होंने इसरो के कार्यक्रम के जो सीक्रेट हैं वो लीक किए हैं। इसमें मालदीव के भी कुछ लोगों को गिरफ्तार किया गया। नंबी नारायणन जी ने एक लंबी कानूनी लड़ाई लड़ी। यहाँ पर डीके जैन समिति की रिपोर्ट आई जिसमें इस बात को बताया गया कि नंबी नारायणन जी को किस तरह से फंसाया गया कुछ अधिकारियों के द्वारा। 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने उनको मुआवजे के तौर पर 50 लाख रुपए देने का आदेश दिया। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने भी उन्हें कंपनसेशन के रूप में 10 लाख रुपए देने का आदेश दिया सरकारों को। अब यहां पर एक सबसे गंभीर विषय है कि जिन अधिकारियों ने उनके खिलाफ यह काम किया उन्हें भी दंडित किया जाना चाहिए। क्या कुछ नहीं कर सकते थे नंबी नारायणन जी अपने कैरियर के अंदर में विज्ञान के क्षेत्र में भारत के लिए, जो वो नहीं कर पाए सिर्फ कुछ अधिकारियों की वजह से। अब नंबी नारायणन जी की बायोग्राफी, ध्यान रखना ऑटोबायोग्राफी नहीं है, बायोग्राफी है, रेडी टू फायर।
ध्यान रखेंगे आप लोग इसको। हालांकि 17 में आई थी, 2017 में आई थी, लेकिन अभी नंबी नारायणन जी चर्चा में है, तो फिर इसको आप लोग ध्यान रखेंगे। इसके अलावा 2019 में इन्हें पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इसके अलावा एक मूवी बनाई जा रही है इनके ऊपर में, रॉकेटरी द नंबी इफेक्ट। अब ऐसे विषय आपके परीक्षा में पूछ लिए जाते हैं, जैसे एक मूवी आई थी रामानुजन जी के ऊपर में, the man who knew infinity, बहुत बार प्रश्न पूछा गया था उससे एग्जाम में, तो ध्यान रखेंगे जो है इस मूवी का नाम को आप लोग। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखते हैं बुक्स एंड अवार्ड्स की कैटेगरी को यहां पर क्या है। तो सुरेश रैना और स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट हैं भारत सुंदरेशन जो है, इन्होंने इस पुस्तक को लिखा है believe what life and cricket taught me. संस्मरण है सुरेश रैना जी के यहां पर, जो उन्होंने अपने सीनियरों से सीखे, जिनमें राहुल द्रविड़ जी, अनिल कुंबले, सचिन तेंदुलकर, सौरभ गांगुली, ये सब लोग शामिल रहे। और अब जरा आप लोग यहां पर इस बात को भी ध्यान रखिएगा, भारत सुंदरेशन, जी हाँ, हल्के में मत लीजिएगा इनका नाम। इन्होंने द धोनी टच नाम से जो है ये पुस्तक इन्होंने जो है लिखी है, जो कि बहुत चर्चा में रही है, बेस्ट सेलर रही है। तो अब कहाँ रहते हैं, किस पत्रिका के लिए काम करते हैं, पॉइंट लिखवा दिए हैं मैंने यहाँ पे, लेकिन इस बिंदु पर आप लोग विशेष ध्यान रखेंगे द धोनी टच को। ये पुस्तक भी इनके द्वारा ऑथर्ड है। आइए आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ से। इंपॉर्टेंट डेज की जरा बात कर लेते हैं स्टूडेंट्स हम लोग अब। और वर्ल्ड हेरिटेज डे अप्रैल 18, किसी भी देश की विरासत को दिखाते हैं वहां के स्मारक, बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं। स्मारकों की रक्षा के संदर्भ में मौलिक कर्तव्यों का प्रावधान भी किया गया है। भारत के संविधान के अंदर में, नीति निर्देशक तत्वों के अंदर में भी स्मारकों की रक्षा की बात कही गई है, भाग चार के अंदर में भारतीय संविधान में। तो आप समझ सकते हैं कि विरासत, स्मारक कितने महत्वपूर्ण हो जाते हैं। तो the International Day of Monuments and Sites was proposed by the International Council on Monuments and Sites on 18th April 1982। Propose किया गया था यहां पर इस संस्था के द्वारा, और इसको अप्रूवल मिला है यूनेस्को के द्वारा उन्नीस सौ तिरासी में। अब इसका उद्देश्य क्या है? मानवता की जो सांस्कृतिक विरासत है उसकी विविधता के बारे में लोगों को जागरूक बनाना और लोगों को अतीत के साथ में जोड़ना। आगे जरा बढ़ते हैं हम लोग यहां से। दरअसल यहां पर अब एक योजना है, पुरानी हो गई है, लेकिन थोड़ा सा आप लोग ध्यान देंगे इसको। हृदय योजना के बारे में 2015 में जो है इसको आरंभ किया गया था और एक सीमित समय के लिए इसको आरंभ किया गया था। तो नाम अगर आप लोग याद रखेंगे तो काम चल जाएगा कि जो हृदय योजना रही उसका संबंध किससे रहा, तो हेरिटेज सिटी डेवलपमेंट के साथ में इसका संबंध रहा। फुल फॉर्म अगर याद कर लेंगे तो और अच्छी बात है। फुल फॉर्म आपके सामने लिखा हुआ है, heritage city development and augmentation योजना। इसके अलावा अब जरा रिसेंट की बात कर लेते हैं, मतलब इतना रिसेंट भी नहीं है लेकिन फिर भी काम का है। 2019 में सुश्री निर्मला सीतारमण जी ने अपने बजटीय भाषण के अंदर में 17 प्रतिष्ठित पर्यटन स्थलों का नाम लिया था और कहा गया था कि इनको विश्व स्तरीय टूरिस्ट प्लेसेस के रूप में हम डेवलप करेंगे ताकि भारत की जो सांस्कृतिक विरासत है उसका लाभ उठाया जा सके भारत के विकास के अंदर में, लोगों के लिए रोजगार का विकास करने के संदर्भ में। आइए आगे बढ़ते हैं जरा हम लोग स्टूडेंट्स यहाँ से। अब यूनेस्को की इतनी बात कर दी गई है तो निश्चित रूप से कुछ बातें इसके बारे में आपको जाननी चाहिए, जैसे यूनेस्को का फुल फॉर्म क्या है? United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation. पहली चीज, स्थापना कब होती है? 1945 में। यूनाइटेड नेशंस के साथ मिलकर के काम करती है और मुख्यालय कहां पर है इसका? पेरिस के अंदर में। डायरेक्टर जनरल का नाम क्या है? ऑड्रे अजोले, यहां पर लिखा हुआ है। अब यह प्रश्न बड़ा अच्छा सा है यहां पर कि इसकी पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन कौन सी है। यूनाइटेड नेशंस के अंदर में भी कई सारी एजेंसीज हैं, फिर उनका स्ट्रक्चर है उसके अंदर दूसरी एजेंसीज हैं। तो यूनाइटेड नेशंस के अंदर में जो United Nations Economic and Social Council है उसके साथ में मिलकर के यूनेस्को काम करती है। अब आप लोगों का नैतिक जिम्मेदारी है जरा यहाँ पर कि आप भारत के अंदर में जो सांस्कृतिक धरोहर है, मूर्त विरासत है, अमूर्त विरासत है, टेंजिबल, इंटेंजिबल, इन सब के बारे में आप लोग जानकारी हासिल करेंगे, क्योंकि वहां से कई बार ये प्रश्न पूछ दिए जाते हैं एग्जाम्स के अंदर में। मौका मिला तो मैं स्वयं किसी क्लास में उन सब विषयों के ऊपर चर्चा करूंगा आप लोगों से, लेकिन आज के लिए इसमें इतना काफी है। आइए आगे बढ़ते हैं। Now let's talk about some important facts. और हमारे सामने एक संस्था है A I I B. Full form क्या है? The Asian Infrastructure Investment Bank. क्या है इस संस्था के बारे में? दरअसल students, this is a multilateral development bank and headquarter कहां पर है इसका? बीजिंग में है। ये पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका हेडक्वार्टर विशेष रूप से आप लोग ध्यान रखिएगा। जैसे एक न्यू डेवलपमेंट बैंक है, अब उसका हेडक्वार्टर कहां पर है वो आप लोग बताओगे, और इसका हेडक्वार्टर, उसका हेडक्वार्टर एनडीबी का, ये पूछ लिए जाते हैं। इनके डायरेक्टर जनरल, इनके प्रमुख कौन है? मैं जानबूझ करके उनके नाम आपके साथ शेयर नहीं करता हूं। उसका रीजन है, रीजन ये है कि आप लोग जब परीक्षा में बैठने जाओगे तो 15 दिन पहले इन संस्थाओं के जो डायरेक्टर जनरल्स वगैरह हैं उनके नाम को अपडेट करके जाओगे आप लोग। ये बात ध्यान रखिएगा आप लोग। पता लगा मैंने अभी बता दिए, फिर बदल गया, डेटा आपने अपडेट नहीं किया और एग्जाम में गड़बड़ करके आ गए आप। इनके जो हेड वगैरह हैं उनके नाम का जो है रिसर्च करना, प्राप्त करना उस नाम को आपका जिम्मेदारी रहेगा। अच्छा, तो इसका उद्देश्य क्या है? इसका मिशन है to improve the economic and social outcomes in Asia, ये इसका उद्देश्य है। अब देखिए यहां पर गेम प्लान है चीन का। दरअसल चीन का प्रयास यह है कि एशिया के अंदर में जो एशियन डेवलपमेंट बैंक जो रोल प्ले कर रहा है उसको चैलेंज करना। और जब देश चीन से पूंजी लेंगे निवेश के लिए, जब चीनी पूंजी का निवेश आएगा किसी देश के अंदर में, तो निश्चित रूप से चीन उन देशों की नीतियों को भी प्रभावित करेगा, राजनीतिक लाभ प्राप्त करने का प्रयास करेगा। लेकिन अब यहां पर कई सारे प्रैक्टिकलिटीज भी हैं और उन्हीं चीजों को ध्यान में रखते हुए भारत इसका मेंबर बना हुआ है। जी हाँ, और हम चीन के बाद दूसरे सबसे बड़े शेयर होल्डर हैं इसके अंदर में। अब देखिए, चीन को चैलेंज करने के लिए और उससे जो लाभ प्राप्त हो सकते हैं, नेशनल इंटरेस्ट को ध्यान में रखते हुए हमें बहुत ज्यादा आदर्शवाद को यहां पर अपनाने की आवश्यकता नहीं होगी। ये बात आप लोग भी ध्यान रखिएगा, क्योंकि देश सबसे पहले आता है। अब निर्माण की बात करते हैं संस्था के, तो निर्माण कब है? 2016 में है इसका। आगे बढ़ते हैं। अभी हम लोग आसियान की बात कर ही रहे थे और देखिए आसियान हमारे सामने आ गया। तो आइए जरा देखते हैं आसियान के बारे में। देखिए आसियान की हम लोग जब बात करते हैं तो सबसे पहले इसका फुल फॉर्म आप देखो, Association of South East Asian Nations. 1967 में बैंकॉक घोषणा के द्वारा इसकी स्थापना हुई। इसका मोटो है one vision one identity one community. और इसका जो सेक्रेटेरिएट है, सचिवालय जो है, वो जकार्ता में है, इंडोनेशिया की राजधानी में। अभी देखो मीटिंग भी इसका होना है यहां पर, तो फिर चर्चा में आएगा। तो ये सब जो जानकारियां हैं ना, सचिवालय वगैरह कहाँ है इन संस्थाओं, जैसे सार्क हो गया, बिम्स्टेक वगैरह हो गया, ब्रिक्स हो गया, जी ट्वेंटी हो गया, जी सेवन हो गया, ये सब देखो पढ़ाता हुआ चल रहा हूं मैं, तो आप लोग इस पर होमवर्क करते रहेंगे बढ़िया से, कंठस्थ होना चाहिए, एकदम दिमाग में एकदम बैठा होना चाहिए आपके। आगे जरा बढ़ते हैं हम लोग और बिंदु देखते हैं। This is a regional organisation, दक्षिणी पूर्वी एशिया के साथ में संबंधित है निश्चित रूप से, और उस क्षेत्र के अंदर में पॉलिटिकल और सोशल स्टेबिलिटी को बढ़ावा देना ये इनका प्रमुख काम है। और क्षेत्रीय स्तर पर जो तनाव है, जो मतभेद के बिंदु हैं, उनको दूर किया जाए। इसके साथ साथ में आसियान एक काम और करता है, जो आस पड़ोस के अन्य देश हैं उनके साथ में भी सहयोग कैसे बढ़ाया जाए, तो इस बात को ध्यान देने के लिए आसियान प्लस थ्री का कॉन्सेप्ट लाया गया। 97 में इसको शुरू किया गया और इसके अंदर में चीन, जापान और साउथ कोरिया के साथ में आसियान के देश जो है विचार विमर्श करते हैं, कंसल्ट करते हैं इनके साथ में। और आसियान के कुछ पैनल्स पर भारत भी है एक ऑब्जर्वर के रूप में, क्योंकि हमारी जो एक्ट ईस्ट पॉलिसी है, उस एक्ट ईस्ट पॉलिसी के अंदर में हमें आसियान के साथ अपने संबंधों को बेहतर करने की दिशा में आगे जाना पड़ेगा।
तो उसके लिए हम प्रयास कर भी रहे हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। अगली संस्था है students international monetary fund IMF. जरा देखते हैं इसको भी। आईएमएफ जो है इसका जो विचार है वो सामने आया 1944 में। ब्रेटन वुड्स एक बैठक हुआ यहाँ पर अमेरिका के अंदर में, और ध्यान रखना इसी बैठक के अंदर में वर्ल्ड बैंक के जो है नाम का विचार भी सामने आया था। तो इसीलिए आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक को ब्रेटन वुड्स इंस्टीट्यूशंस भी कह देते हैं, ब्रेटन वुड्स संस्थाएं भी कह देते हैं उन दोनों को। 45 में फॉर्मली ये संस्था अस्तित्व में आ गई। अब एक बात आप लोग ध्यान रखना यहाँ पर कि वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ के कामकाज में एक मूलभूत अंतर है, और इस कीवर्ड को आप दिमाग में एकदम बिठा के रखिए। आईएमएफ का काम यह होता है कि जो विश्व व्यापार होता है इसमें जो भुगतान की कठिनाइयां आती हैं या किसी देश का जो बैलेंस ऑफ पेमेंट का व्यवस्था होता है उसमें कोई समस्या आ जाती है तो वहां पर यह मदद करता है। और वर्ल्ड बैंक का काम क्या है? उसका काम यह है दुनिया के अंदर से गरीबी का निवारण करना, उसे समाप्त करना, समावेशी विकास को आगे बढ़ाना, मुख्य रूप से यह उसका काम है। और राष्ट्रों के बीच जो व्यापारिक सुविधाएं हैं वो अच्छे से होती रहे, बैलेंस ऑफ पेमेंट वगैरह की समस्या सामने ना आए, इन समस्याओं से निपटने में राष्ट्रों की मदद करना यह काम आईएमएफ का है। तो मैंने विशेष रूप से आपको बता दिया। अब बैलेंस ऑफ पेमेंट की समस्या सामने आती कैसे है स्टूडेंट्स? अब मान लीजिए किसी देश को पेमेंट करना है डॉलर में, उसके पास डॉलर है ही नहीं, तो पेमेंट कैसे होगा? तो इस तरह की जो बात समस्याएं होती हैं इनको हम लोग जो है अंतरराष्ट्रीय स्तर पर भुगतान की समस्याओं से जोड़ करके देखते हैं। आगे बढ़ते हैं। इसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी अमेरिका के अंदर में है। मैनेजिंग डायरेक्टर है इसकी क्रिस्टलिना जॉर्जीवा। आप लोग जब भी परीक्षा देने जाएंगे तो जरा एक बारी अपडेट जरूर कर लीजिएगा, बोल के चल रहा हूं मैं यहाँ पर, अभी का डेटा मैंने बता दिया है आपको। आगे बढ़ते हैं जरा यहां से। अब आईएमएफ के अंदर में स्पेशल ड्राइंग राइट्स नाम की एक सुविधा है और ये फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में हेल्प करती है अलग-अलग देशों की। अलग-अलग देश आईएमएफ के अंदर में जो है भुगतान करके एसडीआर का जो कोटा है उसको प्राप्त कर सकते हैं। एसडीआर इसका निर्माण किया गया 1969 में और एसडीआर की जो वैल्यू है वो वैल्यू पांच करेंसीज के आधार पर निर्धारित की जाती है कि एक एसडीआर का वैल्यू कितना होगा। कई जगहों पर इसे एक्सडीआर भी कह देते हैं। तो अब ये बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न रहता है आपके परीक्षा के अंदर में कि एसडीआर का जो मूल्य निकाला जाता है वो कितनी मुद्राओं के समायोजित मूल्य पर आधारित होता है।
और ये पांच जो मुद्राएं हैं वो कौन-कौन सी हैं? यूएस डॉलर है, यूरो है, यूरोप वाला, रेनमिनबी है, चीन वाला जिसे युआन भी कहते हैं, जापान का येन है, ब्रिटिश पाउंड है। ये आप लोग अच्छे से कंठस्थ कर लीजिएगा, याद कर लेना एकदम इनको, इतना महत्वपूर्ण है। देखिए सब कुछ तो आप याद कर नहीं सकते हो, लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण जानकारियां हैं वो तो दिमाग में होनी चाहिए ना आपके। बाकी जितना आप बार-बार रिवीजन करेंगे उतना बढ़िया से आप परफॉर्म करते हुए निकल जाएंगे। तो टेस्ट बढ़िया से करिए, जो है क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए, प्रीवियस ईयर पर जो पेपर पूछे गए हैं वो करिए, इससे आपको लाभ मिलेगा परीक्षा के अंदर में, निश्चित रूप से मिलेगा। आइए आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग देखते हैं अभ्यास प्रश्नों को। पहला है who is present CM of Nagaland. Nagaland के वर्तमान सीएम कौन है? Neiphiu Rio, R N Ravi, Pema Khandu, Biren Singh. वो ध्यान से आंसर करना है आप लोग, बता के आ रहा हूं मैं अभी आपको। इसके बाद अगला प्रश्न है in which year Nagaland state was formed. Nagaland राज्य का गठन किस वर्ष किया गया था? 1963, 1964, 1965, 1966। अगला प्रश्न है name the state bird of Rajasthan. Rajasthan के राज्य पंछी का नाम बताइए। तो नाइटिंगेल यानी कि बुलबुल, great Indian bustard, flamingo that is Rajhans, eagle मतलब बाज। ध्यान से आंसर करना। आगे बढ़ते हैं। What is the capital of Cuba? Cuba की राजधानी क्या है? तो तिराना, बेलमोपान, बाकू, हवाना। इसके बाद अगला प्रश्न है the International Day for Monuments and Sites was declared by which institution? स्मारक और स्थलों के लिए अंतरराष्ट्रीय दिवस किस संस्था द्वारा घोषित किया गया था? यूनेस्को, यूनिसेफ, आईपीसीसी या कोई नहीं। अगला प्रश्न है रेडी टू फायर ये जो है पुस्तक किससे संबंधित है? माधवन नायर, के सिवन, माधवन या नंबी नारायणन। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है where is headquarter of UNESCO is located? UNESCO का मुख्यालय कहाँ स्थित है? Paris, Rome, Berlin, Nairobi. अगला प्रश्न है students, who wrote book the Dhoni touch? The Dhoni touch नामक पुस्तक किसने लिखी है? ऑप्शंस हैं आपके सुनील गावस्कर, हर्षा भोगले, भारत सुंदरेशन, कपिल देव। अगला प्रश्न है students, renminbi is currency of which country? Renminbi किस देश की मुद्रा है? ऑप्शंस है आपके सामने चीन, वियतनाम, ताइवान, थाईलैंड। बहुत ध्यान से आंसर करिएगा, मिस्टेक मत करना, कंफ्यूजन मत रखना। आगे बढ़ते हैं। Believe what life and cricket taught me is the book of which of the following cricketer?
Believe what life and cricket taught me निम्नलिखित में से किस क्रिकेटर की पुस्तक है? जहीर खान, सुरेश रैना, महेंद्र सिंह धोनी, रविंद्र जडेजा। तो ये हो गए अभ्यास प्रश्न, आप लोग इनका उत्तर देने का प्रयास करेंगे बेहतर तरीके से। इस क्लास का जो PDF है वो डिस्क्रिप्शन के अंदर में उसका लिंक डाला गया है, आप बस लिंक पर क्लिक करेंगे और PDF डाउनलोड हो जाएगा आपके रेफरेंस के लिए। ओके स्टूडेंट्स, आज की क्लास में इतना ही। आशा करते हैं आज की क्लास आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे तो आपको सारे नोटिफिकेशन समय से मिल जाएंगे। अपना बहुत ध्यान रखिए, बढ़िया से पढ़ाई करते रहिए। आप लोगों से मुलाकात होगी अगली क्लास में। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का शुक्रिया।